Hello friends, welcome to my channel crack your competition with Anjali. Friends, आज की इस वीडियो में हम लोग भारत के संविधान से संशोधन संविधान के संशोधन से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को पढ़ने वाले हैं। फ्रेंड्स, यदि आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करें या फिर बिहार शिक्षक भर्ती की तैयारी करें या फिर किसी भी अदर कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करें तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूजफुल हो सकती है, क्योंकि यह काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इस टॉपिक से काफ़ी सारे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा बिना स्किप किए। साथ ही यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि सारी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिल सके, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर अवश्य कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के किस भाग और अनुच्छेद में संविधान संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख है? भाग एक अनुक्रमांक तीन, भाग आठ अनुक्रमांक दो सौ उनतालीस, भाग चौदह सोलह अनुक्रमांक तीन सौ छत्तीस, भाग बीस अनुक्रमांक तीन सौ अड़सठ। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, भाग बीस अनुक्रमांक तीन सौ अड़सठ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, भारतीय संविधान में संशोधन किस धारा के अनुसार होता है? ए धारा तो तीन सौ इकसठ के अनुसार, टू बी धारा तीन सौ अड़सठ के अनुसार, सी धारा तीन सौ छियासी के अनुसार, डी धारा तीन सौ नब्बे के अनुसार। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, धारा तीन सौ अड़सठ के अनुसार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, भारतीय संविधान की कौन सी विशेष व्यवस्था दक्षिण अफ्रीका के संविधान से ली गई है? ए संसदीय प्रणाली, बी मूल अधिकार, सी संविधान संशोधन, डी मूल कर्तव्य। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, संविधान संशोधन की जो व्यवस्था है वो दक्षिण अफ्रीका के संविधान से ली गई है। संविधान संशोधन Constitutional Amendment की व्यवस्था दक्षिण अफ्रीका के संविधान से ली गई है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, संविधान संशोधन कितने प्रकार से किया जाता है? ए दो, बी तीन, सी छः, डी नौ। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, संविधान संशोधन तीन प्रकार से किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, संविधान संशोधन विधेयक सर्वप्रथम कहाँ प्रस्तुत किया जाता है? ए संसद में, बी लोकसभा में, सी राज्यसभा में, डी विधानमंडल में। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जो संविधान संशोधन है वो सबसे प्रथम सबसे पहले संसद में प्रस्तुत किया जाता है। सबसे पहले संविधान संशोधन के बिल संसद में प्रस्तुत होते हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स, संविधान संशोधन की पहली पहल कहाँ की जा सकती है? ए लोकसभा में, बी राज्यसभा में, सी विधानसभा में, डी संसद के किसी भी सदन में। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, संसद के किसी भी सदन में इसकी पहल की जा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, संविधान के अधिकांश अनुच्छेदों को संशोधित करने के लिए कौन सी प्रक्रिया को अपनाया जाता है? ए साधारण बहुमत, बी दो बटा तीन बहुमत, थ्री दो बटा तीन बहुमत और राज्यों का अनुमोदन, डी इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, साधारण बहुमत की प्रक्रिया को अपनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, भारतीय संविधान के अधिकांश अनुच्छेदों को किसके द्वारा संशोधित किया जा सकता है? ए संसद के द्वारा, बी राष्ट्रपति के द्वारा, सी राज्यों के विधानसभा द्वारा, डी राज्यों की सहमति से संसद के द्वारा। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए संसद के द्वारा। भारतीय संविधान के अधिकांश अनुच्छेदों को संशोधित किया जाता है संसद के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, क्या राज्य विधानमंडल संविधान संशोधन की प्रक्रिया को प्रारंभ कर सकता है? ए हाँ, बी नहीं, हाँ लेकिन राष्ट्रपति की अनुमति द्वारा, डी यदि मामला राज्य के हितों से संबंधित हो। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी नहीं, राज्य विधानमंडल संविधान संशोधन प्रक्रिया को प्रारंभ नहीं कर सकता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टेन, भारत के संविधान में प्रथम संशोधन किस वर्ष किया गया था? ए उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी, बी उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी, सी उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी, डी उन्नीस सौ बासठ ईस्वी। तो भारत में के संविधान में प्रथम जो संविधान संशोधन हुआ था वो हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन में। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवन, संवैधानिक संविधान को प्रथम अधिनियम एक्ट किससे संबंधित था? ए विदेश देश की सुरक्षा से, बी प्रधानमंत्री की सुरक्षा से, सी राज्यों के कृषि भूमि सुधार से, डी स्थानीय स्वायत्त शासन से। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी राज्यों के कृषि भूमि सुधार से। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, नागालैंड को किस संशोधन द्वारा राज्य का दर्जा प्रदान किया गया था? ए बारहवें संशोधन द्वारा, बी तेरहवें संशोधन द्वारा, सी चौदहवें संशोधन द्वारा, डी छत्तीसवें संशोधन द्वारा। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी तेरहवें संशोधन द्वारा राज्य का दर्जा दिया गया था नागालैंड को। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन, किस संशोधन द्वारा पंजाब और हरियाणा के राज्यों को पुनर्गठित करके तथा चंडीगढ़ को केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया? ए चौदहवां संशोधन द्वारा, बी अठारहवें संशोधन द्वारा, सी बाईसवें संशोधन द्वारा, डी पैंतीसवें संशोधन द्वारा। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अठारहवें संविधान संशोधन द्वारा पंजाब और हरियाणा के राज्यों को पुनर्गठित करके तथा चंडीगढ़ को केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, सिंधी भाषा को किस संवैधानिक संशोधन द्वारा शामिल किया गया था? ए पंद्रहवें संशोधन द्वारा, बी इक्कीसवें संशोधन द्वारा, सी चौबीसवें संशोधन द्वारा, डी इकतीसवां संशोधन द्वारा। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इक्कीसवें संशोधन द्वारा सिंधी भाषा को संवैधानिक संशोधन द्वारा शामिल किया गया था संविधान की अनुसूची में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, किस संवैधानिक संशोधन द्वारा मेघालय राज्य की स्थापना की गई? ए तेरहवें संशोधन द्वारा, बी उन्नीसवें संशोधन द्वारा, सी बाईसवें संशोधन द्वारा, डी उनतीसवें संशोधन द्वारा। तो right answer option number C हो जाएगा बाईसवें संशोधन द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, किस संवैधानिक संविधान में संसद को मौलिक अधिकारों में संशोधन करने का अधिकार दिया गया है? ए चौबीसवें संशोधन में, बी अट्ठाईसवें संशोधन में, सी बत्तीसवें संशोधन में, डी पैंतीसवें संशोधन में। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए चौबीसवें संशोधन द्वारा संविधान में संसद को मौलिक अधिकारों में संशोधन करने का अधिकार दिया गया है। नेक्स्ट है, प्रथम संवैधानिक संशोधन अधिनियम कब बना? ए 1950 में, बी 1951 में, सी 1964 में, डी 1973 में। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 1951 में बना था प्रथम संवैधानिक संशोधन अधिनियम। नेक्स्ट है, लोकसभा सीटों की अधिकतम संख्या 545 किस संवैधानिक संशोधन द्वारा निर्धारित की गई थी? ए अट्ठाईसवें संशोधन द्वारा, बी तेईसवें संशोधन द्वारा, सी इकतीसवें संशोधन द्वारा, डी छत्तीसवें संशोधन द्वारा। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इकतीसवें संशोधन द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, के संवैधानिक संशोधन द्वारा सिक्किम को भारतीय संघ के सह राज्य का दर्जा प्रदान किया गया था? ए अट्ठाईसवें संशोधन द्वारा, बी तीसवें संशोधन द्वारा, सी इकतीसवें संशोधन द्वारा, डी पैंतीसवें संशोधन द्वारा। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी पैंतीसवें संशोधन द्वारा सिक्किम को भारतीय संघ के सह राज्य का दर्जा प्रदान किया गया था। नेक्स्ट है, के संवैधानिक संशोधन द्वारा सिक्किम को पूरी तरह से राज्य का दर्जा प्रदान किया गया? ए तेईसवें संशोधन द्वारा, बी इकतीसवें संशोधन द्वारा, सी पैंतीसवें संशोधन द्वारा, डी छत्तीसवें संशोधन द्वारा। तो right answer option number D होगा छत्तीसवें संशोधन द्वारा। नेक्स्ट है ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन, के संशोधन अधिनियम द्वारा राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की सेवानिवृत्ति की आयु सीमा साठ बढ़ाकर के साठ से बढ़ाकर बासठ कर दी गई थी। ए चालीसवें संशोधन द्वारा, बी इकतालीसवें संशोधन द्वारा, सी पैंतालीसवें संशोधन द्वारा, डी उनचासवें संशोधन द्वारा। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इकतालीसवें संशोधन द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, निम्नलिखित में से कौन सा संशोधन अधिनियम मिनी संविधान माना जाता है? ए सातवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन, बी चौबीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ इकहत्तर, सी बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर, डी चवालीसवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ अठहत्तर। तो right answer option number C हो जाएगा बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम को मिनी संविधान माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन, किस संविधान संशोधन द्वारा भारतीय संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी तथा धर्मनिरपेक्ष शब्द जुड़े जोड़े गए थे? ए बयालीसवें संशोधन द्वारा, बी चौवालीसवें संशोधन में, सी अड़तालीसवें संशोधन में, डी उनचासवें संशोधन में। तो right answer option number A हो जाएगा बयालीस बयालीसवें संशोधन द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन, शिक्षा को किस संविधान संशोधन के द्वारा राज्य सूची से समवर्ती सूची में लाया गया? ए चौबीसवें संशोधन द्वारा, बी बयालीसवें संशोधन द्वारा, सी तैंतालीसवें संशोधन द्वारा, डी सैंतालीसवें संशोधन द्वारा। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बयालीसवें संशोधन द्वारा शिक्षा को राज्य सूची से समवर्ती सूची में लाया गया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव। Friends, इसमें ये जितने भी मैंने क्वेश्चंस लिए वो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, तो आप लोग वीडियो को स्किप किए बिना लास्ट तक देखते रहिएगा। काफ़ी सारे क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जा चुके हैं।
नेक्स्ट है, भारतीय संविधान में किस संशोधन द्वारा नागरिकों के मौलिक कर्तव्यों को सम्मिलित किया गया? ए बत्तीसवें संशोधन द्वारा, सी छत्तीसवें संशोधन द्वारा, सी चौवालीस सॉरी चालीसवें संशोधन द्वारा, डी बयालीसवें संशोधन द्वारा। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी बयालीसवें संशोधन द्वारा। नेक्स्ट है, दल बदल विधेय निरोधक कानून किस संविधान संशोधन विधेयक से संबंधित है? ए बत्तीसवें संशोधन से, बी चालीसवें संशोधन से, सी पचासवें संशोधन से, डी पचास बावनवें संशोधन से। तो right answer option number D होगा, बावनवें संशोधन से संबंधित है। नेक्स्ट है, बयालीसवें संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर से भारतीय संविधान में कौन सा एक नया अधिगम अधिनियम जोड़ा गया? ए संघीय क्षेत्रों के प्रशासन से संबंधित, बी मौलिक कर्तव्य, सी अंतर्राज्यीय परिषद के निर्माण, डी इनमें से कोई नहीं। तो right answer option number B हो जाएगा मौलिक कर्तव्यों को। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, संविधान के किस संशोधन द्वारा वोट देने की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष की गई? ए पचास पचपनवें संशोधन से, बी बी साठवें संशोधन में, सी इकसठवें संशोधन में, डी तिरसठवें संशोधन में। तो right answer option number C हो जाएगा इकसठवें संशोधन द्वारा वोट देने की जो आयु है वह इक्कीस वर्ष से घटाकर अठारह वर्ष कर दी गई। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के किस संशोधन ने नगरीय स्थानीय सरकारों को संवैधानिक दर्जा दिया था? ए सत्तरवें संशोधन, बी चौहत्तरवें संशोधन ने, सी अस्सीवें संशोधन ने, डी इक्यासीवें संशोधन ने। तो right answer option number B हो जाएगा चौहत्तरवें संविधान संशोधन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संवैधानिक संशोधन द्वारा अरुणाचल प्रदेश को राज्य का दर्जा प्रदान किया गया? ए चालीसवें संशोधन द्वारा, बी पैंतालीसवें संविधान संशोधन द्वारा, सी पचासवें संशोधन द्वारा, डी पचपनवें संशोधन द्वारा। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी पचपनवें संशोधन द्वारा अरुणाचल प्रदेश को राज्य का दर्जा प्रदान किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन द्वारा विशेष परिस्थितियों में नीति निर्देशक सिद्धांतों को मूल अधिकारों के ऊपर अधिक महत्व देने का प्रावधान है? ए तेईसवें तीसवें संविधान संशोधन में, बी बयालीसवें संशोधन में, सी चवालीसवें संशोधन में, डी इक्यावनवें संशोधन में। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बयालीसवें संशोधन में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस समिति की रिपोर्ट के आधार पर बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी को तैयार किया गया था? ए स्वर्ण सिंह समिति, बी सरकारिया आयोग, सी सिंघवी समिति, डी हुकुम सिंह समिति। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए स्वर्ण सिंह समिति की रिपोर्ट के आधार पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम ने राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को मौलिक अधिकारों की अपेक्षा अधिक प्रभावशाली बनाया? ए तीसवें संविधान संशोधन अधिनियम ने, बी चौंतीसवें संशोधन अधिनियम ने, सी चालीसवें संशोधन अधिनियम ने, डी बयालीसवें संशोधन अधिनियम ने। तो right answer option number D हो जाएगा बयालीसवें संशोधन अधिनियम ने नीति निर्देशक तत्वों को मौलिक अधिकारों की अपेक्षा अधिक प्रभावशाली बनाया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वन को राज्य सूची से समवर्ती सूची में किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा निहित किया गया? ए तीसवें संशोधन अधिनियम द्वारा, बी सैंतीसवें संशोधन अधिनियम द्वारा, सी बयालीसवें संशोधन अधिनियम द्वारा, डी बासठवें संशोधन अधिनियम द्वारा। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी बयालीसवें संशोधन अधिनियम द्वारा वनों को राज्य सूची से समवर्ती सूची में शामिल किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है के संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा स्वतंत्रता के मौलिक अधिकारों की संख्या सात से घटाकर छः की गई। ए बयालीसवें संशोधन द्वारा, बी तैंतालीसवें संशोधन द्वारा, सी चवालीसवें संशोधन द्वारा, डी उनचासवें संशोधन द्वारा। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी चवालीसवें संशोधन द्वारा। नेक्स्ट है के संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकार की श्रेणी से निकाल दिया गया। पहला है तैंतीसवें संशोधन द्वारा, बी इकतालीसवें संशोधन द्वारा, सी चवालीसवें संशोधन द्वारा, डी छियालीसवें संशोधन द्वारा। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी चवालीसवें संशोधन द्वारा। नेक्स्ट है के संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा लोकसभा के कार्यकाल को छः वर्ष से घटाकर पाँच वर्ष कर दिया गया था। ए तैंतीसवें संशोधन द्वारा, बी इकतालीसवें संशोधन द्वारा, सी चवालीसवें संशोधन द्वारा, डी छियालीसवें संशोधन द्वारा। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी चवालीसवें संशोधन द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से बावनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ पिचासी किससे संबंधित है? ए संघ राज्य क्षेत्र, यूनियन टेररिस्ट टेरिटरीज, दूसरा है बी दल बदल और अनर्हताएं डिसफेक्शन एंड डिस्क्वालिफिकेशन, सी आरक्षण बढ़ाना इंक्रीज रिजर्वेशन, सही भत्ता समाप्त यानी कि पार्टिसिपेशन एंड। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी दल बदल और अनर्हताओं से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह संवैधानिक संशोधन कौन सा है जिसके द्वारा राजनीतिक दल बदल पर प्रतिबंध लगाया गया था? ए उन्नीस सौ छियासी का उन्नीसवां उनसठवां संशोधन, बी उन्नीस सौ चौहत्तर का पैंतालीसवां संशोधन, सी उन्नीस सौ इक्यासी का इक्यावनवां संशोधन या उन्नीस सौ पचासी का बावनवां संशोधन। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उन्नीस सौ पिचासी का बावनवां संशोधन। नेक्स्ट है, मिजोरम को किस संवैधानिक संशोधन द्वारा राज्य का दर्जा दिया गया? ए पैंतालीसवें संवैधानिक संशोधन द्वारा, बी उनचासवें संवैधानिक संशोधन द्वारा, सी तिरपनवें संवैधानिक संशोधन द्वारा, डी उनसठवें संवैधानिक संशोधन द्वारा। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी तिरपनवें संवैधानिक संशोधन द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोवा को किस संवैधानिक संशोधन द्वारा राज्य का दर्जा दिया गया? ए चौबीसवें संवैधानिक संशोधन द्वारा, बी बयालीसवें संवैधानिक संशोधन द्वारा, सी पचपनवें संवैधानिक संशोधन द्वारा, डी छप्पनवें संवैधानिक संशोधन द्वारा। तो right answer option number D हो जाएगा छप्पनवें संवैधानिक संशोधन द्वारा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस संस्था का संबंध चौहत्तरवें संविधान संशोधन से है? ए ग्राम पंचायत, बी नगर पालिकाएं, सी जिला परिषद, डी इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी नगर पालिकाओं का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा संशोधन केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में परिवर्तित करता है? ए इकसठवां संशोधन, बी उनहत्तरवां संशोधन, सी पिचहत्तरवां संशोधन, डी उनासीवां संशोधन। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उनहत्तरवां संशोधन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संवैधानिक संशोधन द्वारा मणिपुरी, नेपाली और कोंकणी इन तीनों भाषाओं को शामिल किया गया था संविधान की आठवीं अनुसूची में? ए इक्कीसवें संशोधन द्वारा, बी बावनवें संशोधन द्वारा, सी इकहत्तरवें संशोधन द्वारा, डी निन्यानवे संशोधन द्वारा। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इकहत्तरवें संशोधन द्वारा मणिपुरी, नेपाली और कोंकणी इन तीनों भाषाओं को संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इकहत्तरवें संविधान संशोधन का संविधान किससे संबंधित है? ए केंद्र राज्य से, बी सर्वोच्च न्यायालयों की शक्तियों से, सी पंचायती राज व्यवस्था से, डी संसद राज्यों सदस्यों के वेतन तथा विशेषाधिकारों से। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी पंचायती राज व्यवस्था से। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के किस संशोधन द्वारा छः से चौदह वर्ष की उम्र के बच्चों के लिए शिक्षा के अधिकार को मूल अधिकार बनाया गया? ए तिहत्तरवें संशोधन द्वारा, बी पिचासीवें संशोधन द्वारा, सी छियासीवें संशोधन द्वारा, डी तिरानवे संशोधन द्वारा। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी छियासीवें संशोधन द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस संशोधन द्वारा बोडो और डोगरी भाषाओं को आठवीं अनुसूची में शामिल किया गया? ए इकहत्तरवें संशोधन द्वारा, बी तिरासीवें संशोधन द्वारा, सी बानवें संशोधन द्वारा, डी निन्यानवें संशोधन द्वारा। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी बानवें संशोधन द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के संशोधनों में से कौन सा संशोधन केंद्रीय मंत्रिमंडल के आकार को समित सीमित करता है? ए इक्यावनवा संशोधन, बी बानवा संशोधन, सी अट्ठानवा संशोधन, डी निन्यानवा संशोधन। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इक्यानवा संशोधन। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, इक्यानवा संविधान संशोधन विधेयक मंत्रिपरिषद को कितना प्रतिशत तक सीमित करने के लिए जारी किया गया है? ए पाँच प्रतिशत, बी दस प्रतिशत, सी बारह प्रतिशत, डी पंद्रह प्रतिशत। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी दस प्रतिशत तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया अनुच्छेद किससे संबंधित है? ए संपत्ति के अधिकार से, बी मूल कर्तव्यों से, सी भूमि सुधार से, डी व्यापार से। तो यह संबंधित है मूल कर्तव्यों से। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, के संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा अनुसूचित जनजातियों हेतु एक पृथक राष्ट्रीय आयोग की स्थापना का प्रावधान किया गया है? ए छियासीवां संशोधन अधिनियम द्वारा, बी नवासीवें संशोधन अधिनियम द्वारा, सी तिरानवा संशोधन अधिनियम द्वारा, डी निन्यानवा संशोधन अधिनियम द्वारा। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी नवासीवां संशोधन अधिनियम द्वारा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में किस संवैधानिक संशोधन में राज्यों से चुनाव होने वाले लोकसभा के सदस्यों की संख्या में वृद्धि करने से संबंधित है? ए छः छठवां और बाईसवां, बी तेरहवां और अड़तीसवां, सी सातवां और इकतीसवां, डी ग्यारहवां और बयालीसवां। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सातवां और इकतीसवां संवैधानिक संशोधन। नेक्स्ट है, भारत के संविधान में नौवीं अनुसूची किस संशोधन अधिनियम द्वारा जोड़ी गई है? ए तीन संशोधन अधिनियम, बी चार चौथा संशोधन अधिनियम, सी पहले संशोधन अधिनियम से या छठे संशोधन अधिनियम से। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी पहले संशोधन अधिनियम से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौदह अगस्त 2007 को संसद द्वारा भारतीय संविधान में संशोधन के उपरांत अनुसूचित जाति की सूची में जातियों की संख्या कितनी है? ए छः सौ सड़सठ, बी बारह सौ छः, सी चौदह सौ दस, डी चौदह सौ नब्बे। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बारह सौ छः। नेक्स्ट है, संविधान के किस संशोधन द्वारा केंद्रीय मंत्रियों की संख्या लोकसभा के कुल सदस्यों के पंद्रह प्रतिशत पर सीमित कर दी गई थी? ए इक्यावनवे सॉरी इक्यानवेवें संशोधन द्वारा, बी तिरानवे संशोधन द्वारा, सी पिचानवे संशोधन द्वारा, डी सत्तावनवे सत्तानवे संशोधन द्वारा। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इक्यानवेवा संशोधन द्वारा। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर अवश्य कीजिएगा। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आगे की सारी वीडियोज आप तक पहुंच सकें। फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।